हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका TRISHAKTI ACADEMY में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, Uttarakhand Polytechnic Entrance Exam 2022 की एग्जाम डेट जो है रिलीज कर दी गई है। 26 जून को जो है आपके एग्जाम होने वाले हैं, चाहे वो ग्रुप ई का हो, ग्रुप ए का हो और ग्रुप पी का हो। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि ग्रुप ई जो है वो है diploma in engineering. Group A है diploma in engineering through lateral entry. इसमें जो है ग्रुप ए में आप जो है सीधे इंजीनियरिंग के सेकेंड ईयर में प्रवेश करते हैं। इसके बाद दोस्तों जो थर्ड है हमारा वो है ग्रुप पी, जो कि होता है डिप्लोमा इन फार्मेसी। तो सबसे पहले दोस्तों आपको आपने जिस ग्रुप में फॉर्म भरा होगा उसकी डेट आ गई है। तीनों ग्रुप्स की डेट जो है 26 जून है। टाइम जो है दोस्तों अलग-अलग है। आप ग्रुप ई के लिए भी पेपर दे सकते हैं, ग्रुप ए के लिए भी पेपर दे सकते हैं। तो दोस्तों इस एग्जाम में आपको पढ़ना क्या है वो आपको बताऊँगा। इसमें ग्रुप ई में आपको क्या पढ़ना है, ग्रुप ए में क्या पढ़ना है और ग्रुप पी में क्या पढ़ना है, और इसका सिलेबस क्या होगा, कितने क्वेश्चन आएँगे, नेगेटिव मार्किंग होगी नहीं होगी, और आपको अब क्या-क्या पढ़ना है। क्योंकि आज जो है दोस्तों आज से आपके पास 5 डेज और बचे हैं, इसके पास आपके पास टाइम नहीं है, तो आपको लिमिटेड चीजें पढ़नी है। क्या-क्या पढ़ना है वो मैं आपको बता दूँगा। चलिए पहले आप इसका सिलेबस देख लीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे ग्रुप ई की। तो दोस्तों सबसे पहले ग्रुप ई में जो हमारा पेपर आता है दोस्तों वो है मैथ और फिजिक्स एंड केमिस्ट्री। तो इसमें दोस्तों हमारे दो सेक्शन होते हैं। सेक्शन ए में हमारे पास मैथ रहती है जिसमें 50%, जिसमें हमारे 50 क्वेश्चन दोस्तों हमारे मैथ के रहते हैं। ये मैथ के क्वेश्चन किस लेवल के रहते हैं दोस्तों? मैथ के क्वेश्चन जो है आपके 10th लेवल के रहते हैं, जो आपने एलसीएम एचसीएफ पढ़ा होगा, नंबर सिस्टम पढ़ा होगा, टाइम एंड वर्क पढ़ा होगा और प्रॉफिट लॉस पढ़े होंगे, एल्जेब्रा पढ़ा होगा, मेंसुरेशंस पढ़ा होगा, टेक्नोमेट्री पढ़ी होगी। आपको जो है इनके बेसिक्स क्वेश्चन आएँगे, सीधे फॉर्मूले बेस आपके क्वेश्चंस रहने वाले हैं। हाइट एंड डिस्टेंस से कुछ दोस्तों क्वेश्चन दो तीन क्वेश्चन बन जाते हैं, उससे आपको ज्यादा ध्यान देना है। इसके बाद दोस्तों मैं आपको बता दूँ सेक्शन टू, सेक्शन टू में दोस्तों हमारे पास है फिजिक्स एंड केमिस्ट्री, जिसमें हमारे पास 25 क्वेश्चन हमारे फिजिक्स के रहेंगे और 25 क्वेश्चन हमारे केमिस्ट्री के रहेंगे। ये भी बेसिक टेंथ बेस आने वाली है दोस्तों। जो आपने टेंथ तक फिजिक्स के फॉर्मूले पढ़े हैं, फोर्स का पढ़ा हो, वर्क का पढ़ा हो, इसी पे बेसिक दोस्तों आपके क्वेश्चंस रहेंगे। ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन आपसे नहीं पूछे जाएँगे।
बस आपको अपने बेसिक्स और फॉर्मूले लास्ट में रिवाइज कर लेने हैं। दोस्तों वही आपसे बहुत ही इजी क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। मोशन के जो आपके पास इक्वेशंस रहती है उससे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं, वर्क से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं, पावर, ये सब फॉर्मूले आपको जो है पढ़ लेने हैं। करंट हो गया, ओम्स लॉ हो गया, ये चीजें आपको क्लियर करके जानी है फिजिक्स में। इसके बाद रही दोस्तों केमिस्ट्री में आपसे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ये चीजें आपको पढ़नी है। इसके बाद दोस्तों ग्रुप ई में आपको क्या क्या पढ़ना है वो आपको क्लियर हो चुका होगा कि आपको ओनली टेंथ लेवल पढ़ना है, अपने बेसिक्स क्लियर करने हैं, फॉर्मूला रिवाइज करने हैं और पेपर कोई टफ नहीं आता, बहुत ही इजी पेपर होता है। आपको 60 टू 65 क्वेश्चन सही करके आने, 60 टू 65 आपकी जो मेरिट है, जो आपकी रैंक है, अंडर 500 आ जाएगी। अगर आप 60 टू 65 करेक्ट करके आते हैं तो आपकी अंडर 500 रैंक आ जाएगी। बहुत ही अच्छी रैंक है जिससे आपको जो कॉलेज चाहे और जिस ब्रांच में आप एडमिशन लेना चाहे वो ब्रांच, ब्रांच जो है आपको दोस्तों मिल जाएगी। तो ग्रुप ई में दोस्तों अभी इतना ही है। इसके बाद या तो वीडियोस आएँगी या आप टेलीग्राम ग्रुप जो है हमारा, मैं आपको बता देता हूँ, T R I S H A K T I Trishakti A C A D E M Y, Trishakti academy के नाम से हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, वहाँ आप ज्वाइन हो जाइए। वहाँ आपको या तो क्वेश्चंस, फॉर्मूले, अगर वीडियो नहीं आ पाई तो आपको वहाँ सीधे मिल जाएँगी और इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा। अब रही दोस्तों बात ग्रुप ए और ग्रुप बी, तो चलिए ग्रुप ए और ग्रुप बी में चलते हैं। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे ग्रुप ए के बारे में। तो दोस्तों ग्रुप ए भी हमारा सिलेबस सेम है, इसमें भी हाई स्कूल लेवल की मैथ रहने वाली है, बट यह है कि यहाँ रेशियो जो है क्वेश्चंस का चेंज हो जाएगा। जहाँ ग्रुप ई में क्वेश्चंस का रेशियो 50 था, यहाँ 40 हो जाएगा। वहाँ 25 क्वेश्चन फिजिक्स के थे ग्रुप ई में, यहाँ 20 क्वेश्चन आपके फिजिक्स के हो जाएँगे। ऐसे ही वहाँ केमिस्ट्री के 25 क्वेश्चन थे, यहाँ 20 क्वेश्चन आपके जो है दोस्तों केमिस्ट्री के हो जाएँगे। तो 20, 20, 40 और 40, 80 बचे आपके 20 क्वेश्चन जो कि आपके जनरल इंजीनियरिंग के रहने वाले बहुत ही इजी क्वेश्चंस आएँगे। आप ज्यादा फोकस अपना दोस्तों 40 और ये 80 नंबर पे कीजिए, आपकी जो मेरिट है अच्छी खासी बन जाएगी। तो सेम सिलेबस है, ये न मत मानिए कि हम ग्रुप ए ट्वेल्थ के बाद दे रहे हैं तो ट्वेल्थ लेवल के पेपर क्वेश्चंस आएँगे, नहीं, बिल्कुल नहीं है ऐसा। आपको जो आएँगे वहाँ मैथ के क्वेश्चन वही LCM, HCF, number system, time and work, algebra, profit loss, mensurations, ये चीजें ही, परसेंटेज, एवरेज, जितने भी आपके डेसिमल्स, फ्रैक्शंस, ये चीजें आपकी आने वाली हैं वहां दोस्तों। बहुत ही इजी पेपर रहेगा। थोड़ा ग्रुप ए जो है, ग्रुप ए से थोड़ा इसका जो हार्ड होगा, ये थोड़ा ज़्यादा होगा। तो ग्रुप ए में आपको क्या पढ़ना है, मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री और जनरल इंजीनियरिंग। दोस्तों अगर आपके पास आपको लग रहा है कि हम ये से कहाँ से पढ़े, तो हमारी एक आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी जहाँ जीप एंट्रेंस एग्जाम की हमारे पास 2021 की होगी, वहाँ हमने जो है 143 करीब हमने जो है वहाँ वीडियोस अपलोड की है, तो वहाँ से आप तैयारी कर सकते हैं। और आपके लिए जो है जो मैं ग्रुप ई में मटेरियल रहेगा वही आपका ग्रुप ए के लिए भी मटेरियल रहेगा, बट यह है कि क्वेश्चंस का लेवल थोड़ा बढ़ सकता है। इसके बाद दोस्तों बात आती है ग्रुप पी, जो कि बहुत ही स्टूडेंट की क्वेरी आ रही थी कि ग्रुप पी के सिलेबस और इसके मटेरियल के बारे में, तो मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, फिजिक्स और केमिस्ट्री आप वही प्लेलिस्ट से कर सकते हैं जो ग्रुप ई के लिए है। तो फिजिक्स और केमिस्ट्री की दिक्कत आपकी यहाँ पर खत्म हो जाएगी, जो कि 25 और 25 क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो जाएंगे। रही बायोलॉजी की बात, आपने अभी बायोलॉजी की होगी, अपने जो नोट्स हैं उन्हें आप रिवाइज कर लीजिए और इसके कुछ क्वेश्चंस जो कि ल्यूसेंट या अन्य बुक से मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, या तो टेलीग्राम में करूंगा, अभी बताया है मैंने TRISHAKTI ACADEMY के नाम से, आप वहां ज्वाइन कर लीजिए, या आपको जो है इस पे वीडियो प्रोवाइड हो जाएगी अगर टाइम मिल गया तो। तो आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री जो है आपके वही प्लेलिस्ट जो इंजीनियरिंग ग्रुप की है वहीं से कंप्लीट कर लेनी है। ऐसा नहीं है कि ग्रुप पी है तो फिजिक्स और केमिस्ट्री कुछ अलग आएगी, फिजिक्स और केमिस्ट्री सेम है। आपको बायोलॉजी के लिए अलग से पढ़ना है जो कि आपको प्रोवाइड हो जाएगी कि आपको क्या-क्या पढ़ना है। और इसमें कुछ मैथ के स्टूडेंट भी रहते हैं दोस्तों, मैथ यहाँ पर ट्वेल्थ लेवल की आ सकती है क्योंकि यहाँ पर, अ, ट्वेल्थ लेवल का एग्जाम है, लेकिन जहां तक बात है वहां आपकी जो है टेंथ ही रहने वाली है। तो आपका सिलेबस मैंने बता दिया है ग्रुप ए के लिए, ग्रुप पी के लिए और ग्रुप ई के लिए। तो आप देख सकते हैं कि आपको क्या-क्या पढ़ना है। और रही आपके कंफ्यूजन की बात कि आपको क्या नेगेटिव मार्किंग रहेगी, इसमें बिल्कुल नेगेटिव मार्किंग रहेगी। आपको ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व नहीं करने, जो क्वेश्चन आपको कंफर्म है वही क्वेश्चन आपको करने हैं। ऐसा नहीं है कि 90 क्वेश्चन करोगे जिसमें से 50 सही है 40 गलत है तो आपकी जो रैंक है वो घट जाएगी। आपको 50 आते हैं तो 50 कीजिए, 50 में आपकी अच्छी खासी रैंक बन जाएगी। जहां तक बात है 60 टू 65 अगर आपने कवर कर लिए तो आपकी रैंक बहुत अच्छी आ जाएगी। बिल्कुल एक्यूरेट आपको करके आना है, गलत क्वेश्चन नहीं करना है। हाँ, जहां आपको लगता है कि थोड़ा बहुत कंफ्यूजन है वहां आप कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको तुक्का मारना है। तो दोस्तों ये तो आपके सिलेबस के बारे में मोटा-मोटा था। इस पे आपको जो है नोट्स जो है कुछ जो इंपॉर्टेंट चीजें होंगी मैं आपको जो है टेलीग्राम में प्रोवाइड कर दूंगा और हो सके तो मैं वीडियो भी बना दूंगा। तो आप जो है हमारा TRISHAKTI ACADEMY के नाम से जो है चैनल है उस पर आप जो है ऐड हो जाएगा, आपको जो है लिंक भी डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों जो फॉर्मूले होंगे वो भी आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड हो जाएंगे और जितने भी अदर थिंग हैं आपको एक दो दिन के अंदर वहां प्रोवाइड हो जाएंगी। अगर आपका कोई भी कंफ्यूजन इस वीडियो को बात रहता है तो आप जो है कमेंट में कमेंट कर दीजिए, मैं आप उसके जो रिगार्डिंग जो है आप पर एक वीडियो बना दूंगा। तो thank you for watching this video और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए क्योंकि बहुत से स्टूडेंट हैं जिन्हें कुछ पता नहीं होगा अभी, तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सबके पास इन्फॉर्मेशन जानी चाहिए। तो thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।